Hello guys, Stock Market News for Earn में आप सभी का स्वागत है। आज है नाइनटीन ऑफ जुलाई। बात करेंगे Mahindra & Mahindra Financial Services के बारे में। चूंकि इस स्टॉक के क्वार्टर फर्स्ट के नतीजे बेहद शानदार आए हैं, साथ ही यहां पर कंपनी एक rights issue भी लेकर आ रही है। इसका मतलब यह है कि यहां पर एक बेहतरीन मौका है पैसा बनाने का। साथ ही इसके टेक्निकल चार्ट को अगर आप स्टडी करते हैं तो आप इस चीज़ को समझ पाएंगे कि यहाँ पर तेजी शुरू होने वाली है, जो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो बात करेंगे यहाँ पर सबसे पहले इनके क्वार्टर फर्स्ट के नतीजों के बारे में। चूंकि इनके क्वार्टर फर्स्ट का जो प्रॉफिट है वो तकरीबन 300% के लगभग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ दिखाई पड़ेगा आपको। साथ ही इनका rights issue अप्रूव हो चुका है। तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि कंपनी ने फर्स्ट ऑफ जून 2020 को अप्रूव किया था कि ये फंड रेजिंग करने वाले हैं जो तकरीबन 3500 करोड़ से ज़्यादा नहीं होगी। तो यहां पर ये जो rights issue लाया जा रहा है जिसके जरिए यहां पर पैसा जुटाया जाएगा कंपनी के द्वारा, उसकी फेस वैल्यू जो है वो दो रुपये प्रति शेयर है। यहां पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि 18 जुलाई को बोर्ड ने अप्रूव किया है rights issue को, और rights issue के जरिए जो पैसा जुटाया जाएगा उसमें जो इशू साइज है इनके rights issue का वो तकरीबन देखेगा आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। यानी कि यहां पर इकसठ करोड़ से ज्यादा fully paid paid up equity shares आपको देखने के लिए मिलेंगे जिनकी फेस वैल्यू दो रुपए की रहेगी। यहां पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि जो इशू है उसको फिक्स किया गया है पचास रुपए प्रति शेयर पर, चूंकि यहां पर अड़तालीस रुपए जो है वो प्रीमियम है और दो रुपए की फेस वैल्यू है। तो आगे चलते हैं और जानेंगे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज कि इशू ओपन कब होगा। तो ये ओपन होगा 28 जुलाई 2020 को और क्लोज होगा 11 अगस्त 2020 को। तो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है जो आपको जाननी चाहिए वो ये कि देखिए यहां पर जो कंपनी के शेयर होल्डर होंगे वही पार्टिसिपेट कर सकेंगे, क्योंकि rights issue उन्हीं के लिए ही होता है। तो यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जिसके भी पास 23 जुलाई 2020 तक इस कंपनी के शेयर्स होंगे ये वही इस rights issue में पार्टिसिपेट कर पाएगा। इसलिए अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं rights issue में तो यहां पर आपको 23 जुलाई 2020 तक यहां पर इसके शेयर्स ले लेने हैं, अदरवाइज आप इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि पहले इनके जो इक्विटी शेयर्स थे वो तकरीबन इकसठ करोड़ से ज्यादा थे और अब ये देखिएगा जस्ट डबल हो जाएंगे, क्योंकि यहां पर ये जो है कि किस रेशियो में रखा गया है वो मैं आपको बता देता हूं। यानी कि अगर आपके पास कोई एक शेयर है इस कंपनी का तो आप यहां पर एक शेयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप समझ रहे होंगे कि वन रेशियो वन में ये रखा गया है, तो जिसके कारण ये जस्ट डबल हो जाएगी ये जो क्वांटिटी आपको देखने के लिए मिल रही है। तो बात करेंगे इनके नतीजों के बारे में। तो यहां पर इनके नतीजे आए हैं अट्ठारह जुलाई को और आप देख सकते हैं इनका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो तकरीबन आपको 432 करोड़ के लगभग देखने के लिए मिलेगा। यानी कि यहाँ पर आप सीधे तौर पर देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 300 प्रतिशत के लगभग जंप देखने के लिए मिलेगी, चूंकि लास्ट ईयर में सेम क्वार्टर में 108 करोड़ का प्रॉफिट था। तो यहाँ पर एक अपने आप में काफी पॉजिटिव चीज है। साथ ही इनका जो यहाँ पर आपको इनकी इनकम देखने के लिए मिलेगी वो 8% के लगभग बढ़ी है, जो कि अपने आप में काफी अच्छी चीज है। वहीं इसका अगर ओवरऑल आप इनके नतीजों को देखेंगे तो नतीजे बेहद शानदार हैं, तो उनको भी जरा थोड़ा सा करीब से देख लेते हैं। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर हम इनके नतीजों को देखते हैं तो यहाँ पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि इनके जो मार्च 2020 के नतीजे थे, अगर उसको आप जून 2020 से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि इनका पहला जो, जो पिछले क्वार्टर का यानी कि क्वार्टर फोर्थ में इनका प्रॉफिट था वो देखिएगा 234 करोड़ से ज़्यादा था, जो कि अब बढ़कर 431 करोड़ के लगभग हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्जिन्स को देखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और मार्जिन्स भी यहाँ पे इंप्रूव करे हैं जो कि 55.25 के लगभग हैं, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नतीजे अच्छे हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मैं आपको बता ही चुका हूं कि वैसे ही हमको 300% से के लगभग की जंप देखने के लिए मिल चुकी है इनके नेट प्रॉफिट में। अगर आप मार्जिन्स को देखेंगे तो मार्जिन, मार्जिन्स भी अच्छे खासे इंप्रूव करे हैं, जहां पहले 50.82 के लगभग थे, अब 55.25 के लगभग मार्जिन्स हो चुके हैं, यानी कि इनके नतीजे काफी शानदार हैं और आपको ये भागता हुआ कैसे दिखाई पड़ेगा उसको भी जरा जानेंगे। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा, उससे पहले अगर एनएसई पर हम चलते हैं तो यहाँ पर आपको जानने के लिए मिलेगा कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर तकरीबन 1 करोड़ से ज्यादा क्वांटिटी यहाँ पर आपको ट्रेड होती हुई दिखाई पड़ी थी, 20 लाख से ज्यादा क्वांटिटी डिलीवर हुई थी, यानी कि महज 19% के लगभग क्वांटिटी यहाँ पर आपको डिलीवर होती हुई दिखाई पड़ेंगी। 8000 से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर क्लोजिंग प्राइस पर अभी भी लगी हुई है, यानी कि जो कि 207.90 के लगभग है। अब चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट जगह जो कि हमारा टेक्निकल चार्ट है। तो यहाँ पर क्या सिचुएशन है वो मैं आपको बता देता हूं। तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि देखिए नीचे एक सपोर्ट की मैंने ट्रेंड लाइन खींची हुई है, जिस पर देखिएगा ये सपोर्ट लेके बैठा हुआ है और आप देख सकते हैं ऊपर एक रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस कहाँ है? देखिए रेजिस्टेंस 110 पे है। 110 को निकालते ही बहरहाल यहाँ पर सच्चाई ये है कि जैसे ही यहाँ पर ये, अ, मार्केट ओपन होगा और ये आपको सिर्फ दौड़ता हुआ दिखाई पड़ेगा और हो सकता है कि यहाँ पर 250 तक आपको ये एक दिन में ही भागता हुआ दिखाई पड़ सकता है। तो आपको इस चीज़ को समझना होगा कि यहाँ पर ये जो पैटर्न बना है वो अपने आप में काफ़ी कन्वर्ज है। ऊपर ये रेजिस्टेंस की लाइन है जो कि 210 के पास है और नीचे देखिएगा एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन है जिसको टच करके ये ऊपर जा रहा है दोबारा से अपने रेजिस्टेंस के पास और ये खुलते ही दौड़ेगा। और आपको बस समझना है कि 210 के ऊपर निकलते ही ये बहुत तेजी से भागने वाला है। लास्ट कुछ एक दिनों में देखिए किस तरीके से वॉल्यूम्स बढ़े हैं, तो आपको समझ जाना चाहिए कौन लोग यहां पर खरीद रहे हैं और कौन लोग यहां पर फायदा उठाना चाह रहे हैं। क्योंकि यहां पर rights issue भी आ रहा है, डेफिनेटली यहां पर लोगों को फायदा होगा, इस चीज को आप समझ सकते हैं। तो यहां पर जो लोग भी मुनाफा बना सकते हैं वो हर तरफ से मुनाफा बनाएंगे, इस चीज को आप समझ, समझने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। आप वॉल्यूम्स देख सकते हैं वीकली चार्ट पर भी और किस तरीके से ये ऊपर जा रहा है, ये सिचुएशन आपके बिल्कुल सामने है। तो आपको जो मैक्सिमम टारगेट यहां जानने के लिए मिलेगा वीकली चार्ट पर वो 285 का है। इस चीज़ को आप यहाँ पर समझ सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली आपको इंट्राडे में प्ले करना, आप इंट्राडे में प्ले कर लीजिए, आपको इन्वेस्टमेंट करनी है आप इन्वेस्टमेंट कर लीजिए, आपको राइट इशू को प्ले करना है तो उसकी रिकॉर्ड डेट भी मैंने आपको बता दी है, उससे पहले पहले आप इसको यहाँ पर खरीद सकते हैं और फिर आप राइट इशू के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी जो रखी गई है पचास रुपये के लगभग। तो आप समझ सकते हैं आपको किस तरीके का फायदा यहाँ पर हो सकता है अगर आप इसमें किसी भी तरीके से प्ले करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर सिचुएशन जो है वो काफ़ी पॉजिटिव है, इनके क्वार्टर फर्स्ट के नतीजे भी बहुत अच्छे आए हैं, मार्जिन्स भी इंप्रूव हुए हैं। तो ये कंपनी अपने आप में बहुत अच्छी तरीके से मेरे को देखने के लिए मिल रही है। बिल्कुल रेजिस्टेंस पे ये काम कर रही है जो कि इसका 210 का है और वो निकलने की देर है, और आपको देखिएगा 250 का लेवल तो एकदम ही देखने के लिए मिलेगा। इस चीज़ को यहाँ आप समझ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखकर आप अपने लिए यहाँ पर जगह बना सकते हैं और एक अच्छा खासा मुनाफा बना सकते हैं इस स्टॉक में। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ मैं वीडियो यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.